Hey my dear students, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Be Smarty में। तो ये जो वीडियो है ना वो स्पेशली क्लास नाइन्थ के लिए है और डेफिनेटली ये English Communicative हो या English Language and Literature हो, दोनों के लिए ही बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। तो without wasting more time let's get the video started. तो सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि descriptive paragraphs होते क्या हैं। देखो बड़ा ही सिंपल सा है, लेकिन इतना भी सिंपल नहीं है, थोड़ा यहाँ पे क्रिएटिविटी की यूज़ करनी होती है। तो descriptive paragraph वैसे पैराग्राफ्स को बोलते हैं जो क्या करते हैं, आपको कंप्लीट डिटेल्स देते हैं। ऐसा नहीं कि ऊपर से कुछ भी बोल दिया, नहीं, उसमें आपको क्लैरिफाई करना पड़ता है कि आप जिस पर्सन के बारे में बता रहे हो उसके डिटेल दो, जिस प्लेस के बारे में बता रहे हो उसका भी डिटेल देना पड़ता है, जिस चीज़ के बारे में या जिस इवेंट के बारे में बता रहे हो उसकी भी डिटेल देनी पड़ती है। या यूँ कहें तो यहाँ पे साइट, साउंड, टच, टेस्ट और स्मेल, इन सभी सेंसेस का यूज होता है। इन सभी सेंसेस को यूज करके एक सिंपल पिक्चर क्रिएट किया जाता है। किसके माइंड में? एक रीडर के माइंड में। मानो कि आपने जो भी पैराग्राफ लिखा है ना, उसको पढ़ते वक्त जो भी रीडर होगा उसके माइंड में एक इमेज फॉर्मेशन होना चाहिए। आपको जो फीलिंग हुई है लिखते वक्त वो सेम फीलिंग उसको भी आपको दिलानी है। तो ऐसे पैराग्राफ्स को हम कहते हैं descriptive paragraphs, क्योंकि ये वर्ड ही बना है डिस्क्रिप्शन से, यानी जब हम डिस्क्रिप्शन देते हैं किसी भी नाउन के बारे में वही बन जाता है descriptive paragraph. आगे यहाँ पे देखो कि आखिर descriptive paragraphs का मतलब क्या होता है। The goal is to immerse the reader in the sense by describing how it looks. ये कैसा दिखता है, ये कैसा फील होता है, साउंड कैसा करता है, स्मेल कैसा करता है, किसी चीज का टेस्ट कैसा। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो आपने किसी फ्लावर को देखा तो वो फ्लावर को आपने किस तरीके से देखा वैसे वर्ड्स में ही आपको डिस्क्राइब करना है, ताकि आपको जो फीलिंग हुई ना वो सामने वाला रीडर है उसको भी सेम वही फीलिंग होनी चाहिए। मानता हूं ऐसा पूरा पॉसिबल नहीं है, पर यह आपको दिखाना पड़ता है। नेक्स्ट सपोज करो कि मैं आप लोगों के सामने एक सेंटेंस रखता हूं, the dog wagged his tail. ठीक है, समझ में आ गया ना कि सेंटेंस क्या कहना चाहता है। लेकिन अगर मैं इसमें बोलूं कि वो डॉग कैसा है, किस तरह का टेल है, तो उस डॉग का अगर आपके माइंड में कोई इमेज बन रहा हो तो वो एक सिंपल डॉग का इमेज बन रहा होगा, राइट? क्यों? क्योंकि ये सिंपल ही सेंटेंस है, ये descriptive सेंटेंस नहीं है। लेकिन अगर मान लो मैं ये सेंटेंस को कुछ इस तरीके से लिखूं, the cute brown dog wagged his small tail happily, तो अब आपके माइंड में एक पिक्चर बन रहा होगा कि एक डॉग है जो कैसा है, क्यूट है, साथ साथ में वो ब्राउन कलर का भी है, वो क्या कर रहा है, बड़े हैप्पीली अपने छोटे से पूंछ को हिला रहा है या हिलाया। समझ में आ गया ना कि छोटे छोटे सेंटेंसेस को जो आप लिखते हो ना उसमें डिस्क्रिप्शंस नहीं होती, लेकिन आपको उस सेंटेंस को थोड़ा सा क्रिएटिव बनाना है, उसमें डिस्क्रिप्टिव वर्ड्स डालने हैं। चलो एक और सेंटेंस लेते हैं और समझते हैं।
जैसे ये सेंटेंस है, my mother works in a company. तो my mother works in a company, बड़े सिंपल सा सेंटेंस है, यहाँ पे कोई भी डिस्क्रिप्शन नहीं है, ना तो मदर के बारे में कोई डिस्क्रिप्शन है, ना ही वो कैसा काम करते हैं उसके बारे में कोई डिस्क्रिप्शन है, और ना ही इस कंपनी के बारे में कोई डिस्क्रिप्शन है। तो ये डिस्क्रिप्टिव सेंटेंस नहीं है। इसको हम कैसे लिखेंगे? हम लिखेंगे my mother who is 37 but still looks young and charming works in a multinational company. तब हमको पता चल गया कि मेरी मॉम जो है उनका डिस्क्रिप्शन मैंने डाल दिया कि वो 37 की है, वो अभी भी यंग एंड चार्मिंग दिखती है और कौन से कंपनी में काम करती है, मल्टीनेशनल। तो जैसे ही ये सेंटेंस आप पढ़ोगे आपके माइंड में कुछ इस तरीके का एक पिक्चर बन रहा होगा कि एक लेडी है जो ब्यूटीफुल भी लग रही है, 37 की हो चुकी है, लेकिन फिर भी अभी भी यंग एंड चार्मिंग है, और वो कहाँ काम करती है, मल्टीनेशनल कंपनी में। तो ऐसे ही बेटा आपको क्या करना है, सेंटेंसेस यूज करने हैं जिसको आप क्या कर सको, थोड़ा डिस्क्राइब करके लिख सको। सिंपल सेंटेंसेस नहीं लिखनी, थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा के लिखना होता है। अब इसमें बेसिकली पांच सेंसेस का यूज होता है, हम सभी को पता है हमारे पांच सेंसेस कौन-कौन है, eye, ear, nose, tongue and यहाँ पे मुझे पता है स्किन होगा, लेकिन यहाँ पे मैं सेंस की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे फील, फीलिंग की मैं बात करूंगा, यानी eyes, ears, nose, tongue and heart, यानी कैसी आपकी फीलिंग हुई वो आपको डिस्क्राइब करनी पड़ती है। नेक्स्ट है, देखो मैं आप लोगों के सामने ना एक पैराग्राफ रख के समझाता हूँ। अभी आपको नॉर्मली मैंने बता दिया, अब एक पैराग्राफ रखता हूँ। सपोज करो ये एक पैराग्राफ है, the sun went down and the sky turned orange and pink, a breeze moved through the trees bringing the smell of jasmine, the sound of crickets could be heard as night came. ये नॉर्मल पैराग्राफ था। अब इसको अगर मेरे को डिस्क्रिप्टिव बनाना हो तो इसको हम कुछ इस तरीके से लिखेंगे। अब जरा पढ़ो इसको, the golden sun dipped below the horizon, painting the sky with vibrant hues of orange and pink. A cool breeze rustled through the tall, swaying trees, carrying with it the sweet scent of blooming jasmine. The soft chirping of crickets filled the air, creating a serene, peaceful atmosphere as twilight descended. समझ में आ गया? अब अगर इसमें से मैं आप लोगों को बोलूं कि बताओ ऐसे कौन-कौन से वर्ड्स मैंने यूज करे हैं जो डिस्क्रिप्टिव वर्ड्स है या descriptive Language है, तो ये रहे वो वर्ड्स। ठीक है, ये जरूरी नहीं है कि आप यही यूज करो, आपको अलग भी यूज करना है। एक और एग्जाम्पल लेके समझते हैं। ये एक नॉर्मल पैराग्राफ है। The water was clear and bright under the sun, green hills could be seen in the distance with flowers, there were children laughing and the sound of the river could be heard. कितना सिंपल सेंटेंस है ना, कुछ मैंने बढ़ा चढ़ा के नहीं लिखा। लेकिन इसी को अगर हमें डिस्क्रिप्टिव बनाना हो तो हम इस paragraph को कुछ इस तरीके से लिखेंगे with descriptive words. The crystal clear water, अब मैं नॉर्मल वाटर नहीं बोल रहा हूँ, वहाँ ऊपर मैंने बोला द वाटर वाज क्लियर, लेकिन यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ द क्रिस्टल क्लियर वाटर, ठीक है। Shimmered under the bright afternoon sun, reflecting the azure sky above. Lush green hills rolled gently in the distance, dotted with colorful wildflowers swaying in the soft, warm breeze. The distant laughter of the children echoed, blending with the soothing sound of the flowing river. मतलब सेम बात को आपको थोड़ा सा मिर्च मसाला लगाकर चटपटा बनाकर सामने वाले के सामने पेश करना है, ताकि जब वो इंसान सोचे, आप नॉर्मल पढ़ो द वाटर वाज क्लियर, कोई इमेज नहीं बना, लेकिन जैसे बोलो द क्रिस्टल क्लियर वाटर, अब माइंड में एक इमेज बनेगा कि वाटर कैसा है भाई, क्रिस्टल क्लियर है, ठीक है। यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे वर्ड्स का मैंने यूज़ करा है, मैं एक की भी मीनिंग आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप खुद मेहनत करो, खुद मीनिंग ढूंढो, ताकि आप उसको बेटर तरीके से समझ सको, ठीक। अब यहाँ पे मैं कुछ कॉमन descriptive Language आपको देने जा रहा हूँ जिसका यूज़ आप अपने descriptive paragraphs में कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं किसी नाउन को डिस्क्राइब करने वाले एडजेक्टिव्स की बात करूँ तो इसमें सबसे पहले आ जाता है विजुअल, यानी देखने में कोई चीज़ कैसा है उसको आप इन वर्ड से डिफाइन कर सकते हो। अगर कोई चीज़ टच कर रहे हैं हम तो टच करने पर वो कैसा फील होता है वो इन वर्ड्स से आप कर सकते हो। मैं बिना मतलब का पढ़ूंगा नहीं, पढ़ने से वीडियो और लंबा होता जाएगा। नेक्स्ट साउंड, अगर किसी चीज़ की साउंड आ रही है तो वो साउंड किस तरीके की आ सकती है, आप नेट पे सर्च करोगे आपको बहुत सारे अलग-अलग वर्ड्स भी मिल जाएंगे, लेकिन इन वर्ड्स को जरूर लर्न कर लेना, इनकी मीनिंग जरूर खोज लेना। नेक्स्ट है स्मेल, कोई चीज़ अगर स्मेल कर रहा है तो उसकी स्मेल कैसी हो सकती है, फ्रैगरेंट हो सकती है, अच्छी स्मेल को हम फ्रैगरेंट कहते हैं ना। स्वीट, स्टिंकी मतलब बदबूदार होती है तो उसको स्टिंकी कहते हैं। नेक्स्ट टेस्ट, किसी चीज़ का टेस्ट कैसा हो सकता है, सावर होगा या बिटर होगा, स्वीट होगा, सॉल्टी होगा, ये सब हम वर्ड्स यूज़ करते हैं क्योंकि एग्जैक्टली आपको बताना होता है कि वो नाउन कैसा है। जब तक ये नहीं आपको समझ में आ रहा है समझो कि आपका जो सेंटेंस है वो डिस्क्रिप्टिव नहीं बनेगा। नेक्स्ट, अगर कोई वर्ब को आप डिस्क्राइब कर रहे हो यानी एडवर्ब्स, वो कैसे कैसे हो सकते हैं, जैसे जेंटली, क्विकली, लाउडली, सॉफ्टली, ऐसे करके। अगर आप यहाँ पे सिमिलीज का यूज़ करोगे तो बहुत अच्छी बात है, मतलब लाइक और एज का आप यूज़ करना सीख जाओ तो बहुत अच्छी बात है। जैसे विजुअल के लिए हम एक सेंटेंस ले सकते हैं, द स्काई वाज ब्लू, नॉर्मल बोलते हैं ना, नहीं, आप उसको थोड़ा बढ़ा चढ़ा के बोलो, कैसे बोलोगे, the sky was as blue as the ocean. तो यहाँ पे जैसे हम ये बात बोलेंगे सामने वाले के माइंड में एक विजुअल इमेजरी बनेगा, वो क्या बनेगा कि स्काई कैसी थी, ब्लू थी, ठीक है। दूसरा अगर मान लो एक और सेंटेंस लेते हैं टच का, किसी चीज को आप टच कर रहे हो तो कैसे बोलेंगे, her skin was soft like silk. मुझे पता है आप ये बोलना चाहते हो कि हर स्किन वाज सॉफ्ट, नहीं, लेकिन आप उसको थोड़ा और बढ़ा के बोलो, सिमिली का यूज करो, कैसे, कंपेयर करो, her skin was soft like silk. Next sound की बात कर रहे हो, his voice echoed like thunder in the night.
देख रहे हो कितना मतलब descriptive सेंटेंस है, माइंड में आ रहा है एकदम थंडर जैसा, एकदम उसका वॉइस इको कर रहा था। विविड वर्ब्स, कुछ एक्शन वर्ब्स है, एक्शन वर्ड्स हैं, कैसे आप उसका यूज करोगे, जैसे मूवमेंट, अगर आपको कोई मूवमेंट दिखाना हो तो मूवमेंट किस तरीके का है वो बताना है। नॉर्मल आप नहीं बोलोगे कि वो चल रहा था, नहीं, वो चल रहा था कि रेंग रहा था कि क्या कर रहा था वो आपको बताना है। नेक्स्ट, अगर कोई साउंड आ रहा है तो साउंड किस तरीके का है, वो क्रैकल साउंड है, विस्परिंग साउंड है, रोरिंग साउंड है, बजिंग साउंड है, which type of sound is coming you have to just tell. Next touch, touch में कैसे है, जैसे कैसा टच है, केयरलेस टच यानी जेंटल टच कर रहे हो या जोर से टच कर रहे हो, प्रेस कर रहे हो, ठीक है। कुछ सेंसरी डिटेल्स है, जैसे कि देखने में अगर मैं बोलूं the sun bathed the horizon in hues of pink and orange. Next अगर आप साउंड की बात करोगे, the leaves rustle softly in the breeze. अब यहाँ पे सेंसेस काम कर रहे हैं, आप सेंटेंस को पढ़ो, लग रहा है ना थोड़ा स्पेशल सेंटेंस है। Smell, the fresh aroma of baking bread filled the air. क्या मजा आ गया, ओह। ऐसे मतलब जब भी आप यूँ कहो कि जब भी आप असम जाओ या फिर आप कुर्ग चले जाओ, है ना, तो वहाँ पे जाओगे तो आपको coffee plantation and tea plantation इतना ज़्यादा होता है ना कि मतलब खुशबू आने लगती है उसकी, वैसे ही आप उसको डिस्क्राइब कर रहे हो। नेक्स्ट टच की बात करो, the fabric felt like velvet against her skin. Last कोई टेस्ट हो जैसे कि the lemon was tangy and made her lips pucker, ठीक है, टैंगी ऑरेंज सुने हो ना। नेक्स्ट, अब मान लो कि आपके सामने एक मैंने पैराग्राफ दे दिया लिखने को कि चलो एक ऐसा पैराग्राफ लिखो जिसमें तुम्हारे पेरेंट्स ने तुमको एक पॉटेड प्लांट गिफ्ट किया। अब इसके बारे में एक descriptive paragraph लिखो, नॉर्मल नहीं। तो मान लो कोई बच्चा उसको समझ नहीं आया तो वो एक नॉर्मल पैराग्राफ लिख दिया। अब वो नॉर्मल पैराग्राफ कुछ इस तरीके का दिख रहा है, ठीक है, मैं पूरा नहीं पढ़ूंगा। अब आपको समझ में आ गया है कि हम descriptive paragraph लिखते कैसे हैं, मैं वीडियो को बड़ा नहीं बनाना चाहता। तो ये एक नॉर्मल पैराग्राफ है, पढ़ लिए। चलो अब देखते हैं कि इसका descriptive paragraph कैसे बन सकता है। अब देखो descriptive paragraph बनाने के लिए मैंने कुछ वर्ड्स का यूज किया। Last week my parents gifted me a beautiful potted plant. Normal potted plant नहीं, मैंने बताया कि पॉटेड प्लांट भी है तो कैसा ब्यूटीफुल सा है। And it was an unexpected surprise. Surprise तो था लेकिन कैसा अनएक्सपेक्टेड, मैंने कभी एक्सपेक्ट ही नहीं किया था। It's vibrant green leaves, normal green leaves नहीं, वाइब्रेंट यानी और चमकदार, ठीक है, जो खिल के आ रहा हो colour. Its vibrant green leaves, delicate and full of life, stand out against the dark, rich soil in the terracotta pot. The plant, small but full of promise, now brightens up my study table. ठीक है, मतलब वो स्टडी टेबल को अब क्या कर रहा है, और भी अच्छा बना रहा है। Every morning I water it carefully, watching droplets glisten on its smooth, glossy leaves. The air around it feels fresher and its presence gives my room a calming, natural touch. My parents said that nurturing this plant will teach me patience and responsibility, and I have already become attached to it, eager to see it grow stronger each day.
तो I hope my dear students आपको मैंने descriptive paragraph अच्छे तरीके से समझा दिया है। अगर फिर भी आपको कोई डाउट हो तो नीचे जरूर कमेंट करना। दूसरे टॉपिक के लिए भी आप कमेंट कर सकते हो। Thank you so much for watching this video. मिलता हूं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए everyone take care, be safe, keep learning and keep watching Be Smarty, and wish you all the best for your examination.